दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि UCO Bank में अपना ऑनलाइन सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करें। साथ में UCO Bank में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, साथ में UCO Bank में सेविंग अकाउंट ऑनलाइन ओपन करते हैं तो उसमें आपको क्या-क्या मिलता है, कौन सा डेबिट कार्ड मिलता है और डेबिट कार्ड का कितना चार्जेस होता है, सब कुछ इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। UCO Bank में इंटरेस्ट रेट ब्याज दर की बात करें तो UCO Bank में आपको 2.75 के अनुसार इंटरेस्ट रेट मिलता है, जो कि सालाना होता है और क्वार्टरली बेसिस पे आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। UCO Bank में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको रुपए की तरफ से एक डेबिट कार्ड दिया जाता है, जिसका चार्जेस होता है डेढ़ सौ रुपये प्लस अठारह percent G S T. G S T मिला के एक सौ सतहत्तर रुपये आपके अकाउंट से डिडक्ट होंगे हर साल अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस के नाम से। तो आइए जानते हैं कि UCO Bank में आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कैसे करेंगे। तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप सीधे इस पेज पे आ सकते हैं या फिर आप ब्राउज़र में टाइप करेंगे UCO bank डॉट कॉम तो यहाँ पे इस पेज पे आप आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए अभी आवेदन करें, इसको आप हिंदी या फिर अलग लैंग्वेज में भी सेलेक्ट करके देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए कि तत्काल ऑनलाइन खाता खोलना, यूको डिजिटल बचत खाता, अभी आवेदन करें, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ लोडिंग का पेज चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए UCO digital saving account features आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि इंस्टेंट आप digital saving account open कर पाएंगे। साथ में वीडियो केवाईसी का प्रोसेस आपको मिलेगा, जिससे आप केवाईसी बैंक में कंप्लीट कर पाएंगे। डेबिट कार्ड और चेकबुक भी मिलेगा। डेबिट कार्ड का जैसा चार्जेस मैंने आपको पहले बता दिए हैं, एक सौ सतहत्तर रुपये जी एस टी मिला के, और चेकबुक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा फर्स्ट ईयर में। साथ में U P I, I M P S, N E F T, R T G S जो फंड ट्रांसफ़र के जरिए होते हैं वो भी आप इजीली UCO Bank के थ्रू आप इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आप किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन देखना चाहते हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड हो गया या फिर एफ डी, फिक्स डिपॉजिट वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी आप कर पाएंगे। बिल पेमेंट या फिर रिचार्ज की बात करें तो UCO Bank का जो मोबाइल बैंकिंग है उसमें आपको सारे ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप यहाँ पे बिल पेमेंट वगैरह सब कुछ कर पाएंगे। अकाउंट जो आपका ओपन होगा वो लग टोटल छः स्टेप होगा। पहले स्टेप में आपको कुछ पर्सनल डिटेल फिल करना होगा, जिसमें एसएमएस और ईमेल ओटीपी आपको डालना होगा। उसके बाद आधार ई के वाई सी के थ्रू वेरिफिकेशन होगा। आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए, उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप डाल के ई के वाई सी कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आपको पैन कार्ड डालना होगा, पैन कार्ड का नंबर डालेंगे। उसके बाद आपको कुछ आपको आपके अकाउंट के अनुसार रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आएंगी। उसके बाद आपका जो है digital saving account का डिटेल आपको मिल जाएगा। उसके बाद फाइनल आपको वीडियो कॉल, वीडियो केवाईसी के लिए शेड्यूल करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिससे आप वीडियो कॉल को शेड्यूल पे लगा के आप जब भी फ्री होंगे वीडियो कॉल को कंप्लीट कर सकते हैं, वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालना होगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना होगा और यहाँ पे आप ये जो कैप्चा है वो आप डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे दो चेकबुक है, उसको आप यहाँ पे टिक करेंगे और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आ चुका है, इसको आप यहाँ पे चाहें तो पढ़ सकते हैं। एग्री पे क्लिक करेंगे, टिक हो जाएगा। स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे स्टार्ट नाउ का बटन है, चलिए इस पे क्लिक कर देते हैं। ऊपर मैंने डिटेल फिल कर दी है, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि DBT beneficiary in another account. तो अगर ये क्या होता है कि अगर आपका कोई भी कोई भी सब्सिडी वगैरह आता है आपके दूसरे अकाउंट में, तो इस अकाउंट में अगर आप करना चाहते हैं तो येस करेंगे, अदरवाइज आप नो करेंगे। तो चलिए यहाँ पे नो करते हैं और यहाँ पे जो है वो प्रोसीड के बटन है, इसको प्रोसीड करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो कि मोबाइल नंबर पे जैसे ओटीपी आता है ओटीपी हम यहाँ पे डालेंगे। वेरीफाई एसएमएस ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए वेरीफाई हो रहा है। उसके बाद आपके एक ईमेल आईडी पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो वो भी आपको डालना है। चलिए यहाँ पे तो अब ये सही है, अब यहाँ पे करते हैं। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद आपको आधार कार्ड डालना होगा और आपके आधार कार्ड पे जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे वो ओटीपी आप आगे डालेंगे। उसके बाद आपको पैन कार्ड का नंबर डालना है। पैन कार्ड का नंबर जैसे डालेंगे तो आपका जो है डिजिटल अकाउंट ओपन हो जाएगा। वीडियो केवाईसी का शेड्यूल करने का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आप वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। UCO Bank के एजेंट आपके सामने वीडियो कॉल पे आएंगे तो उससे आप यहाँ पे पैन कार्ड शो करना होगा, सिग्नेचर वाइट पेपर पे आप करके आपको उनको दिखा देंगे, तो वीडियो केवाईसी आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप UCO Bank में जो है अपना सेविंग अकाउंट घर बैठे आप ओपन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।